अरे golu babu ने तो आप सभी के नाम का दीप जला दिया। golu babu को क्या हुआ, इतना तीखा क्यों लग गए? बाबा क्या लेके आए golu babu के लिए? आइसक्रीम, वो भी golu babu का पसंदीदा। श्री राधे। उम्मीद करती हूँ राधा रानी की कृपा से आप सभी कुशल मंगल है। मिलिए आपके प्यारे से लाडले golu babu से। आज है दीपावली और आप सभी को दीपावली की ढेरों सारे शुभकामनाएँ। हाँ, वीडियो थोड़ा सा लेट पहुँच रही है, पता है, तो मिलिए आप सभी के प्यारे प्यारे बच्चों से। देखिए आज छोटे छोटे बच्चों ने तो बहुत सुंदर श्रृंगार करके आप सभी को दर्शन दे रहे हैं। हाँ, golu babu सभी बच्चे थोड़ा सा नटखट है, ये लोग तो टी शर्ट में ही दर्शन दे रहे हैं भाई। और इनसे मिलिए, ये तो आज आप सभी को हमारे राधेश्याम बिहारी जी ने दर्शन दिया मयूरकुटी भगवान के। तो आप बोलिए मयूरकुटी भगवान जी की जय। बाबा भी जल्दी आ गए क्योंकि Diwali तो मनाना है हमारे प्यारे प्यारे बच्चों से। साथ में golu babu का फेवरेट आइसक्रीम भी आए हैं। अभी आप सब बोलोगे golu babu को क्यों बाहर के चीज़ देते हो। देखिए सायोनी जो है ना golu babu की दीदी, उनको तो ये पसंद है बहुत, तो कभी-कभी मंगवा लेते हैं। और आज Diwali है तो बनता है भाई। तो golu babu को सबसे पहले भोग लगते हैं जो भी सायोनी खाती है, उसके बाद ही फिर सायोनी वो चीज़ पाते हैं। हाँ, दूर से हो और नज़दीक से हो, लेकिन भोग तो लगते हैं, भोग के बिना हम तो नहीं खा सकते। तो आप सब अभी वो सब छोड़िए, आइए अभी हम दीप प्रचलित करते हैं। तो सबसे पहले हम घर को सजाएँगे दीप से, क्योंकि घर का जो रौनक है वो दीप से ही आते हैं। हम तो फटाखा वगैरह नहीं फोड़ते हैं, लेकिन दीप ज़रूर जलाते हैं। तो दीप सब घर पे जलाएँगे, मतलब दिया। उसके बाद फिर हम पूजन वगैरह करेंगे। शाम की आरती हो गए हैं। और देखिए आज का सुंदर सा रंगोली, मुझे इतना अच्छे से रंगोली नहीं आती है, हाँ थोड़ा बहुत कोशिश करती हूँ श्री जी की कृपा से। सभी बच्चों का दर्शन कर लीजिए। मैंने थोड़ा सा लाइटिंग भी बंद कर दिया, मतलब लाइट बड़ा वाला, और छोटा छोटा लाइटिंग जो है वो चालू कर दिया है। और हमारे राधेश्याम बिहारी जी के इधर देखिए हम पूजा वगैरह कर लिया है अभी। और हमारे लिए तो हमारे जो बाबू है ना, हमारी श्री जी, हमारे गोपीनाथ बाबू, सभी हमारे लक्ष्मी है, तो इसलिए हम उन्हीं का ही पूजन करते हैं, उनके ही आरती करते हैं, कीर्तन वगैरह करते हैं। लक्ष्मी पूजा अलग से नहीं करते हैं, बहुत जन करते हैं। तो आप सभी को लक्ष्मी पूजन की भी ढेर सारी शुभकामनाएँ। चलिए golu babu और मैं अभी दीप भी जला लिया है। golu babu को गोदी में बैठ के दीप जलाना था <laughs> और हमें भी बहुत आनंद आए golu babu के साथ दीप जला के। सभी बच्चों नहीं आए थे, लेकिन वीडियो इतना सब बड़ा हो जाएगा करके हमने शूट नहीं कर पाए। और आज तो बाबा का खुशी का ठिकाना नहीं है भाई, क्योंकि golu babu के साथ उन्होंने पहली बार आज दीपदान किया है, क्योंकि गए साल उन्होंने golu babu के साथ तो नहीं कर पाए थे Diwali के दिन, उनके मैया का थोड़ा तबीयत खराब थे तो वो गांव चले गए थे। लेकिन इस बार तो बहुत आनंद मिला golu babu के साथ बाबा को और देखिए, golu babu को मैं बोल रही थी, golu babu पता है हम जब छोटे थे ना आपके जैसे, तो हम जो फुलझड़ी है इस तरह से घुमाते थे, जो जैसे दिया घुमाते हैं। तो आप दिए से ही काम चला लो, क्योंकि अभी आप बहुत छोटे हो और फुलझड़ी से मुझे बहुत डर लगते हैं। तो हमने घर घर को थोड़ा सा डेकोरेट किया है, चलिए दिखाते हैं। ऐसे तो मुझे रंगोली नहीं आते, कोशिश किया है। इधर थोड़ा सा फूल का एक छोटा सा बास्केट जैसा रखा है और इधर हमारे प्यारे प्यारे बच्चों, घर तो सजते हैं हमारे बच्चों से ही भाई, जितना भी मैं रंगोली से सजा लूँ या लाइटिंग से सजा लूँ, जब तक हमारे बच्चों नहीं रहते हैं तब तक रौनक ही नहीं आते हैं। और इधर थोड़ा सा बैल्कनी में लाइटिंग और golu babu का ये लैंटर्न, यही था हमारे Diwali डेकोरेट। चलिए ये सब तो होते ही रहेंगे। और golu babu के लिए भक्तों ने बहुत सुंदर सुंदर मिठाई भी भेजे, जो हमने इधर रख दिया है। और अभी golu babu का फेवरेट भोग बन रही है। पता है आपको golu babu का फेवरेट भोग कौन सा है? golu babu को मटर की कचौड़ी बहुत पसंद है, साथ में तीखा वाला आलू दम और बन रहे हैं, मतलब बन चुका है आलू दम। और अभी कचौड़ी में तिल रही हूँ और गर्मा गर्म अभी गाजर का हलवा। चलिए सब कुछ कंप्लीट, थाली लग गए हैं, अभी भोग लगाएँगे, बच्चे आनंदित करके पाएँगे, उसके बाद फिर हम प्रसाद पाएँगे। आप भी मानसिक रूप से प्रसाद पाना, ठीक है? क्योंकि आप तो उधर से पता है मुझे, आप भोग देख के बोल रहे हो ना golu babu को बहुत पसंद है, तो आप बनाओगे ज़रूर अपने लड्डू के लिए, है ना? ज़रूर बनाना और मुझे कमेंट करके बताना, क्योंकि golu babu को तो बहुत पसंद है, बहुत। तो जब भी बनाना golu babu को आप बुला लेना, golu babu आपके पास पहुंच जाएँगे। चलिए अभी golu babu को तीखा तीखा बहुत स्वादिष्ट लगते हैं, तो इसलिए हमने पहले निवाला तीखा से दिया, उसके बाद फिर हमने गाजर का हलवा, जो golu babu को ये भी बहुत पसंद है। और अभी जल तो भोग लग गए हैं। शुभ रात्रि, फिर मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में। राधे राधे।